हेई दोस्तों वेलकम बैक टू दो चटपट टोई टीवी आज की वीडियो जो है पूरी तरीके से स्टूडेंट के लिए एक डेडिकेटेड है तो गाईस आप लोगों को पता ही होगा इंडिया में जो है अभी फिलहाल समर सिजन चल रहा है समर सिजन में लाइट जाने के कारण बहुत सारे स्टूडेंट जो है अपनी स्टूडेंट सहीं से नहीं कर पाते हैं तो यह जो प्रोडेक्ट आप देख रहे हो मेरे हाथ में पूरी तरीके से स्टूडेंट के लिए ही बनाया गया है यह जो product है यहाँ पर सकते हो लिखा है penguin light emergency lab बोलकर यह जो product है two in one product है आप इसे चाहे तो rechargeable emergency lab की तरह भी use कर सकते हो या फिर एक study lab की तरह भी use कर सकते हो तो यह जो product है पूरी तरीके से made in इंडिया है इस product की सबसे खास बात मैं आपको बताता हूँ guys यह देख सकते हो यहाँ यहाँ पर एक penguin है इस penguin के अंदर ही सारी lights fit की गई है देखने में यह जो चीज है बड़ी कमाल के दिखते है guys वीडियो लाश तक जरूर से देखना है guys यह जो product है मुझे बहुत ही बढ़िया लगा था इसलिए मैंने खरीदा है आप जैसे students को बताने के लिए कि इस तरह की एक emergency और study lamp मिल रही है market में तो यहाँ पर बहुत ही अच्छा सा quote लिखा है मैं आपको पढ़के सुना देता हूँ पहले यहाँ पर लिखा है the bright bird for darkness बोलके लिखा है यार कितना बढ़िया quote लिखा है इन लोगों ने पीछे देख सकते हो यहाँ पर दो students जो है अपनी study कर रह है यहाँ पर हमारी penguin light लगा कर यह जो प्रोटेक्ट है इतने डेर सारे colors में मिल जाता है और सबसे खास बात यह जो प्रोटेक्ट है पूरी तरीके से make in इंडिया है तो यहाँ पर भी देख सकते हो लिखा है penguin light emergency lamp बोलकर तो यहाँ पर इसका price 1249 rupees buy link मैंने नीचे description में दे द जाता है इसे अन्बोक्स करने से पहले एक बहुत important चीज मैं आपको बलना चाहूंगा चटपट gaming tv पर episode 5 वाली वीडियो डाल दी है मैंने अगर आपने अभी तक नहीं देखिए तो यह जाकर ज़रू से देख लेना आप में से बहुत सारे लोग इंतिजार कर रहे थे episode 5 व subscribe करना साथ में bell icon भी दबा देना और all notifications को भी ज़रूर से on कर देना ताकि मैं जबी भी नई वीडियो डालें वो वीडियो आप सबसे पहले देख सको तो इसके अंदर क्या-क्या चीजे मिली है सारी चीजे मैं आपको निकाल के बता देता हूं यह है इसका charger मैं आपको बता लिए मैंने एक एक करके आपको सारी चीजे दिखाता हूं भी तो दोस्तों सबसे पहले देख लेते हैं हमारी emergency lamp को यार बहुत ही light weight है यह उपर एक cover है यहां से cover को हटा देते हैं यह हटा दिया मैंने cover ओ भाई देखने में बिल्कूल एक penguin जैसे ही नजर आ रही है यहां प उपर जो आप पाट देख सकते हो पूरी तरीके से diffuser लगाया गया है ताकि रोशनी बहुत ज़्यादा ना सके बहुत ज़्यादा रोशनी आने से हमारी आखों पर भी effect पढ़ सकता है यह जो इसके wings देखर हो आप पूरी तरीके से rubber के बनाए गये हैं इसके और भी बहुत सारे specifications है मैं आपको user manual में पढ़के बता दूँगा तो वरहल इसका design आप देख सकते हो बिल्कुल एक penguin की तरह ही इसका design बनाया गया है और इसके अंदर light किस तरह से on करना है और charging कहां पे लगाना है मैं आपको बता हूँगा तो पहले इसके specifications मैं आपको दिखा देता हूँ वाइस क्या क्या है इसके specifications जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो यह है इसकी user guide इसके अंदर जो है rechargeable lithium-ion वाली बैटरी दी गई है पर यहां पर कहीं पर भी mention नहीं किया गाईस कितने image की बैटरी दी गई है यहां पर इसका product के features पर सकते हो जैसे कि 100% illumination backup light 50% illumination backup light power for 6 hours है या और अगर आप इसे study lab की तरह use करते हो तो यहां पर देख सकते हो गाईस 30 गंटे से भी ज्यादा समय तक आप इसे continuous use कर सकते हो यहां पर है इसका warranty card मैंने आपको बताया था यह जो चीज है पूरी one year की warranty के साथ हमें मिलती है तो यह देख सकते हो गाईस यह एक stand भी मिलता है तो यह भी रखते हैं side में तो चलो अभी मैं इसकी light भी on करके बताता हूँ देखते हैं कितनी bright है यह तो दोस्तों इसकी जो light है काफी ज़दा bright है आपको में रूम में सहीं से दिखाई नहीं देगा क्योंकि यार मेरे रूम में काफी ज़दा lighting करनी पड़ती है वीडियो स आखों पर भी ज्यादा एफेक्ट नहीं डालती है क्योंकि उपर जो है इन लोग ने एक डिफ्यूजर लगा रखा है तो इसे एक और बार प्रेस करने पर आप देख सकते हो यह हमारा स्टडी लैंप यहां पर ओन हो चुका है तो फिर एक बार दबाने पर यहां पर देख सक हुआ हो देखते हैं यह लाइट सही से दिख रही है कि नहीं यहां पर देख सकते हो मैंने मेरे दिरूम के फिए चलंग बंद कर रखी है तो आप इस तरह से करके देखते हैं यह रही इसकी एमर्ज Nसी लम्प ओन हो चुकी है है तो यह है इसकी फुल एमर्जनसी लाम उने सुक हुज है अब हंडेट पर सेट पर चल रही है यह कि अभी लाइट को लेते हैं और दोस्तों जहां तक Dog these को इसकी ब्ल्ट क्वालिटी की बात करें काफी मजबूत प्लास्टिक से बनाया गया है सामने का डिफीउसर वी काफी जादा मजबूत है पीछे फार्ल फॉल्टीक जो है काफी मजबूत है और इसका डिजाइन तो क्या ही का ना गाईज बिलकुल एक penguin ही नजर आएगा अगर आप इसे दूर से देखोगे तो पीछे tail भी दी गई है और इसके legs देख सकते हो पूरी तरीके से plastic के बनाए गए हैं तो भाई काफी बढ़िया quality भी लगी मुझे इसकी यह रहा इसका charger अगर आप इस charger से इसे full charge करना चाते हो तो आपको 5 घंटे का समय लगेगा पर गाईस आप इसे 5 घंटे तक वापस से use भी कर सकते हो अगर आप इसे full 100% पर चलाते हो तो तो गाईस वीडियो कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बता देना अगर आप यह emergency lamp खरीदना चाते हो तो buy link मैंने नीचे description में दे दिया है वहाँ से जाकर आप चाहे तो इसे खरीद भी सकते हो तो चलो दोस्तों अभी मैं दे देता हूँ shout out दोस्तों कल मैंने ये वाले experiment kit की unboxing की थी अगर आपने वीडियो नहीं देखे ते यार जाकर जरू से देख लेना काफी बढ़िया experiment kit है यह यहाँ पे सबसे पहला नाम आजाता है बपा चक्रबोर्ती, प्रग्या मिश्रा, मिथिलेश, महेश खंडेलवाल, अंजर पाशा, राजू रोहन, मायूर चौधरी, संजेत तिघारे, वेदान्त, रिंकू दास ताइक्क्यू दोस्तो, इतना अच्छे कमेंट्स करने के लिए और था को भी चाहिए शॉट हर तो इस वीडियो पर लाइक कर दीजे, लाइक नीचे कर दीजे, और नीचे करने के बाद आपका नाम भी जरु one लुसे टाइप करतें डेक्ष्ऽ मैं, आपको ही शूट प्रेइक आपता के लिए, बाइ दोस्तों!